हे गाइस, क्या हाल चाल है आपके? हर रोज आपके लिए न्यू कंटेंट लाने की कोशिश रहती है और आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग कंटेंट फिर से लेके आया हूं। जी हाँ, आपके लिए हमने क्रेटा पे इतना कंटेंट बनाया, इतना कंटेंट बनाया, अब Alcazar का भी हमारा कंटेंट आपको बहुत पसंद है। आज हम आपको बताने वाले हैं आपको इन दोनों में से कौन सी गाड़ी कंसिडर करनी चाहिए और किस वजह से। जी हाँ दोस्तों, देखिए अगर आपके पास कार बाइंग डाउट्स है, अगर आपको सब क्लैरिटी चाहिए, मैं पूरी कोशिश करता हूं अपने वीडियो से आप तक क्लैरिटी लाने की। लेकिन अगर आपको नहीं क्लैरिटी आ रही है, अगर आपको और डाउट्स है, तो आप मेरे साथ कॉल पे जुड़ सकते हो। मेरी टीम ऑफ एक्सपर्ट्स है, उनके साथ भी कॉल पे जुड़ के अपने सारे डाउट्स को क्लैरिफाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ दो चीजें करनी पड़ेगी। चले जाइए motoroctane dot com slash car hyphen consultancy, वहां पे सेकंड चीज कीजिए, अपने डिटेल्स छोड़ दीजिए एंड अपना कॉल टाइम बुक कर लीजिए। That's all. और आप अपने जो भी डाउट्स हैं वो सब क्लैरिफाई कर सकते हैं ताकि आप गलत गाड़ी के साथ एंड अप ना करें। आज हम बात करने वाले हैं एकदम क्लियर फोकस Creta Alcazar कौन सी आपके लिए सूटेबल है और किस वजह से। देखिए, पहली चीज जो मैं यहां क्लियरली कहना चाहता हूं, एकदम अच्छे से सुन लीजिए, वो ये है कि जिस तरीके से हैरियर सफारी का रिलेशन है, जिस तरीके से हेक्टर हेक्टर प्लस का रिलेशन है, क्रेटा एंड Alcazar में वो रिलेशन रहेगा, बट जो डिफरेंसेस है वो ज्यादा आ जाएंगे अगर आप देखेंगे। अब मैं आपको एक एक एग्जांपल देता हूं। अगर आप देखते हैं हेक्टर हेक्टर प्लस या हैरियर सफारी, बेसिकली आप एक चीज नोटिस करोगे कि दोनों गाड़ियों के व्हील बेसेस सेम है। तो जो नॉर्मल कार है एंड द प्लस जो फाइव सीटर एंड सेवन सीटर है, उनके व्हील बेस एग्जैक्टली सेम है, यानी कि फर्स्ट रो और सेकेंड रो पैसेंजर्स में कुछ मेजर डिफरेंस नहीं किया गया है इन टर्म्स ऑफ सीटिंग। हाँ, सेकेंड रो को सिक्स या सेवन सीटर कैप्टन सीट्स वो एक डिफरेंस आ गया, बट उसके अलावा कोई मेजर चेंज नहीं है। यानी कि थर्ड रो पैसेंजर्स जो है उनके लिए एक्स्ट्रा स्पेस बनाने की कोशिश की गई है। अब हेक्टर प्लस की साइज ऑलमोस्ट उतनी है, सफारी में लेंथ बढ़ा करके थर्ड रो स्पेस बढ़ा दी गई है, वेरस Alcazar में एक मेजर चेंज किया गया है, उसका व्हील बेस बड़ा कर दिया, यानी कि जो थर्ड रो पैसेंजर्स है उनके नीचे ही व्हील आएगा, वरना दूसरी गाड़ियों में व्हील के सेकंड पीछे जो पीछे वाला पहिया है उसके बाद सीटिंग आ रहा था, इसमें सेकंड रो नहीं थर्ड रो पे व्हील आता है, यानी कि थर्ड रो पैसेंजर्स को अच्छी कंफर्ट मिलेगी, उनकी राइड क्वालिटी अच्छी रहेगी एंड मोर ओवर गाड़ी का जो डायनामिक्स है वो बदल जाता है अगर आप व्हील बेस बढ़ा देते हैं। तो ये एक क्लियर डिफरेंशिएशन किया गया है between all cars and the Alcazar अगर मैं फाइव एंड सेवन रो को डायरेक्टली कंपेयर करूं।
सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि Alcazar का इंजन ऑप्शंस चेंज कर दिए गए। क्रेटा के पेट्रोल में आपको दो इंजन आते हैं, 1.5 लीटर एंड 1.4 लीटर टर्बो, वेराज Alcazar के पेट्रोल में आपको ये दोनों नहीं मिलता है। आपको एक बड़ा इंजन मिलता है 2 लीटर का, जिसमें आपको 6 speed manual and 6 speed automatic offer किया गया। तो ये क्लियर डिफरेंशिएशन की वजह से पेट्रोल को ज़्यादा पावर मिल जाता है, क्लियरली इंडिकेटिंग कि Alcazar में फोकस किया गया है more towards performance and premiumness. अब प्रीमियमनेस क्या डिफरेंस है मैं आपको बताता हूं। अगर आप एक 5 सीटर एंड रेगुलर 7 सीटर देखते तो वहां पे क्रेटा और Alcazar में एक मेजर डिफरेंस आ जाता है। कैसे? सेकेंड रो में आप नोटिस करोगे एक डोर बड़ा है, व्हील बेस ज़्यादा है, सेकेंड रो पैसेंजर्स के लिए स्पेस जो है उसमें डिफरेंशिएशन किया गया है, एंड सेकेंड रो पैसेंजर्स के लिए फीचर्स भी ज़्यादा ऑफर कर दिए गए इन Alcazar. अब जो गाड़ी मैंने देखी थी वो टॉप मॉडल नहीं था, तो इस वजह से मैं नहीं बता सकता एग्जैक्टली क्या करेगा, बट मेरा अजम्पशन ये है कि Alcazar में जहां कैप्टन सीट्स ऑप्शन आएंगे वहां पे एक तो सेकेंड रो पैसेंजर्स को एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे, जैसे वायरलेस चार्जिंग हो गया, you can even expect maybe features like ventilated seats, पर वो क्या क्या आएगा एग्जैक्ट उस पर क्लैरिटी नहीं है। पर मैं आपको ये चीज़ दावे के साथ कह सकता हूँ कि Hyundai का फोकस क्लियर है। अगर आप एक 6 सीटर वर्जन लेते हैं Alcazar का तो आपको सारे प्रीमियम फीचर्स मिलेंगे जो जनरली सिर्फ फ्रंट रो पैसेंजर्स को मिलते हैं। तो सेकेंड रो पैसेंजर्स को पीछे नहीं छोड़ा जाएगा और उन पे इक्वल फोकस देने की कोशिश की जाएगी इन the Alcazar. और 6 सीटर वर्जन और 7 सीटर वर्जन में कुछ ऐसे डिफरेंसेस रहेंगे इन फीचर्स जो एक you know एक सेकेंड रो पैसेंजर जो पीछे बैठने वाला बंदा है, जिसको खुद गाड़ी नहीं चलानी है, जिसको you know generally उस वहाँ पे लोग सेडान लेते हैं, पर यहाँ पे Alcazar में वो एक अच्छा ऑप्शन बन जाएगा। अब एग्जैक्टली इन दोनों में प्राइसिंग कितना डिफरेंस रहेगा ये बोलना मुश्किल है। अगर आप हेक्टर हेक्टर प्लस देखते हैं, सफारी एंड हैरियर देखते तो लगभग 1 लाख का फर्क है, बट यहाँ पे प्राइस डिफरेंस बढ़ जाएगा। तीन मेन रीजन। सबसे पहला इंजन अलग है, सेकंड रीजन डायनेमिक्स अलग है गाड़ी के, व्हील बेस बड़ा हो गया, you know third row पे स्पेस ज़्यादा दे दी, डोर बड़े हो गए गाड़ी के अंदर, एंड थर्ड इसका जो फीचर्स लिस्ट है, अगर क्रेटा में आपको मान लो 10 फीचर आते हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एटलीस्ट 15 फीचर्स इन the Alcazar. तो Alcazar will be a lot more feature loaded than the Creta. तो ये तीन रीजंस की वजह से गाड़ी की प्राइस कम से कम 2 से 3.5 लाख रुपए ज़्यादा होनी चाहिए। अगर मैं पेट्रोल की बात कर लूँ, डीजल में उतना मेजर डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि इंजन वही है डीजल की जो आपको आज क्रेटा में आती है, तो इस वजह से आप एक मेजर डिफरेंस एक्सपेक्ट नहीं करना वहाँ पे।
तो इन शॉर्ट मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, अगर आपको क्रेटा पसंद है, अगर आपको लगता है कि इसका टॉप एंड मेरे बजट तक जस्ट आ रहा है या इसका मिड वेरिएंट मेरे बजट में जस्ट फिट हो रहा है, तो क्रेटा की तरफ जाइए। अगर आप क्रेटा बेस देख रहे हैं तो Alcazar आपके प्राइस पॉइंट में नहीं आएगा। अगर आप मिड लेवल क्रेटा देख रहे हैं तो आपको Alcazar का बेस आएगा। तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक एडवांटेज मिलेगा, वो ये है कि Alcazar की सिक्स रो सेवन रो फ्लेक्सिबिलिटी का एक एडिशन आपको मिलेगा एट अ सिमिलर प्राइस, पर फीचर्स आपको वहाँ पे कम मिलेंगे अगर आप एक मिड लेवल क्रेटा से कंपेयर करते हैं। तो टॉप लेवल क्रेटा जाएगी, वहाँ पे आपको मिलेगा मिड लेवल का Alcazar. और अगर आपको लगता है कि आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं, आपको एक्स्ट्रा फीचर्स की ज़रूरत है, तो मैं कहूँगा कि क्रेटा की तरफ नहीं, फिर Alcazar की तरफ जाइए, क्योंकि अगर आपको एक्सटेंड कर सकते हैं बाईस, तेईस, चौबीस लाख रुपए, तो फिर बिना झिझक के आप चले जाइए टूवर्ड्स Alcazar. ए लेंथ बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है गाड़ी की, तो आपको पार्किंग में प्रॉब्लम नहीं आने वाला है इतना। स्पेस सिमिलर है फर्स्ट एंड सेकंड रो की क्रेटा जैसी, तो वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है सेवन सीटर की, more over ease of driving मिल जाता है इसमें। जैसे क्रेटा काफ़ी इजी टू ड्राइव है, ये गाड़ी भी वैसे ही ईजी टू ड्राइव रहेगी। हाउएवर जो चीज़ आप शायद मिस आउट करेंगे वो रहेगी थोड़ी डिफिकल्टी इन पार्किंग, क्योंकि ये क्रेटा से थोड़ी लंबी है बस। तो अगर आपको बड़ी गाड़ी की आदत नहीं है तो मैं कहूँगा ठीक है क्रेटा की तरफ जाओ। अगर आपको सेवन सीटर चाहिए, अगर आपको पीछे बैठ के जाना है, ड्राइवर चलाने वाला है, अगर आपको एक्स्ट्रा बजट है, ये तीन रीजंस है, तो गो टुवर्ड्स the Alcazar. अब देखिए ये तो सिर्फ एक टॉक है, this is not the final compare, क्योंकि हमने इन डेप्थ दोनों गाड़ी चलाएंगे, आपको तब बता पाएंगे कि एक्स लो या वाई। बट मैं आपको एक चीज़ यहाँ क्लियरली कह सकता हूँ कि जो क्रेटा का स्ट्रॉन्गेस्ट राइवल था वो सेल्टॉस था, बट अब लग रहा है क्रेटा का स्ट्रॉन्गेस्ट राइवल जो रहेगा ना वो Alcazar बन जाएगा। तो ये था हमारा आज का इन डेप्थ वीडियो। अगर आपके पास और कार बाइंग डाउट्स है, हम लोग हमेशा अवेलेबल है आपके लिए। चले जाइए motoroctane dot com slash car F N consultancy, वहाँ पे अपने डिटेल्स छोड़ दीजिए एंड कॉल टाइम बुक कर दीजिए। आप मेरे साथ बात कर सकते हैं, मेरी टीम ऑफ एक्सपर्ट्स है जिनको मैंने ट्रेन किया हुआ है, उनसे बात कर सकते हैं। एंड मोर ओवर अगर आप न्यू कार ले रहे हैं और आपको इंश्योरेंस लेना है या आपको रिन्यू करना है अपनी गाड़ी का एग्जिस्टिंग इंश्योरेंस, चले जाइए motoroctane dot com slash insurance पे और वहाँ पे अपने डिटेल्स छोड़ दीजिए। मेरी टीम ऑफ एक्सपर्ट्स आपके साथ कनेक्ट करेगी, आपको एक इन, ऐसा इंश्योरेंस ऑफर करेगी जो आपके लिए बहुत सूटेबल है और ऐसे कंपेटिटिव प्राइसिंग पे ऑफर करेगी जो आप इनकार ना कर पाए। मिलेंगे कल फिर से with an all new video. Like दे दीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वरना आप ऐसे वीडियोस मिस कर रहे हैं। मिलेंगे कल फिर से। Take care, bye guys.